अभिवादन स्वीकार करें, मैं हूं Manisha और आप देख रहे हैं चैनल Unfolding फैक्ट्स। साथियों, आज बात करेंगे Dying Declaration या मृत्युकालिक कथन के बारे में। मृत्युकालिक कथन के बारे में भारतीय साक्ष्य अधिनियम 1972 में बताया गया है। मृत्युकालिक कथन का शाब्दिक अर्थ है मृत्यु से पूर्व किया गया कथन। ऐसा माना जाता है कि जब कोई व्यक्ति डेथ बेड पर होता है तो वो सभी प्रकार की माया, मोह, महत्वाकांक्षा और रंजिश आदि से मुक्त होता है। सामान्यतः इसे व्यक्ति का अंतिम सच भी माना जाता है। इंडियन जस्टिस सिस्टम में मृत्युकालिक कथन को सुसंगत एवं एडमिसिबल माना जाता है, क्योंकि यह माना जाता है कि मरणासन्न व्यक्ति झूठ नहीं बोलेगा और इस प्रकार किसी मृत व्यक्ति का कथन भारतीय साक्ष्य अधिनियम के अनुसार रेलिवेंट और एडमिसिबल है। Dying declaration civil और criminal proceedings दोनों जगह एडमिसिबल है। Dying declaration का उल्लेख भारतीय साक्ष्य अधिनियम की धारा 32 की उपधारा 1 में किया गया है। वैसे तो भारतीय साक्ष्य अधिनियम में मृत्युकालिक कथन को परिभाषित नहीं किया गया है, परंतु धारा 32 तथा उसकी उपधारा 1 में दिए गए विवरण के अनुसार मृत्युकालिक कथन को निम्न प्रकार परिभाषित किया जा सकता है। मृत्युकालिक कथन किसी ऐसे व्यक्ति का लिखित या मौखिक कथन है जिसकी मृत्यु हो गई है तथा जिसने अपने कथन में मृत्यु के कारणों को बताया है या उन परिस्थितियों को बताया है जिसके फलस्वरूप उसकी मृत्यु हुई है, भले ही ऐसा कथन करते समय उसे मृत्यु की आशंका रही हो या नहीं। अर्थात संक्षेप में हम यह कह सकते हैं कि मृत्युकालिक कथन तभी रेलिवेंट होते हैं जब मृतक ने अपना कथन अपने मृत्यु के कारण के संबंध में किया हो, उन परिस्थितियों के संबंध में किया हो जिसके परिणाम स्वरूप उसकी मृत्यु हुई हो। वैसे तो evidence_act में मृत्युकालिक कथन को रिकॉर्ड करने के लिए किसी निर्धारित प्रारूप का उल्लेख नहीं किया गया है। यह लिखित, मौखिक या सांकेतिक किसी भी रूप में हो सकता है। मृत्युकालिक कथन किसी भी रूप में हो, वह स्पष्ट व निश्चित होने चाहिए, परंतु किसी मृत्युकालिक कथन को इसलिए निरस्त नहीं किया जा सकता कि उसकी भाषा अस्पष्ट है। मृत्युकालिक कथन क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम का एक अत्यंत महत्वपूर्ण भाग है। किसी केस की विवेचना में यदि मृत्युकालिक कथन रिकॉर्ड किया गया है तो उस केस में कन्विक्शन होने की संभावना काफी बढ़ जाती है। एक बहुत बड़ा कंफ्यूजन यह रहता है कि Dying Declaration को कौन रिकॉर्ड कर सकता है। इस संबंध में भारतीय साक्ष्य अधिनियम में कोई उल्लेख नहीं किया गया है। सामान्य परिस्थितियों में Dying Declaration को मजिस्ट्रेट के द्वारा रिकॉर्ड किया जाता है, परंतु यदि समय इतना ना हो तो मजिस्ट्रेट की अनुपस्थिति में डॉक्टर के द्वारा, पुलिस के द्वारा या सामान्य पब्लिक के द्वारा भी Dying Declaration को रिकॉर्ड किया जा सकता है।
Dying declaration रिकॉर्ड करने से पहले डॉक्टर इस बात का सर्टिफिकेट देता है कि वो व्यक्ति मेंटली साउंड है और स्टेबल है जिसका स्टेटमेंट रिकॉर्ड होना है। जब मजिस्ट्रेट किसी व्यक्ति का Dying declaration को कलमबद्ध करता है तो वह Dying declaration एक प्रश्नोत्तर के फॉर्म में या एक स्टेटमेंट के फॉर्म में हो सकता है। जब पूरा स्टेटमेंट कलमबद्ध हो जाता है तो मजिस्ट्रेट उस व्यक्ति को पढ़ करके सुनाएगा और उसका साइन करवाएगा और स्वयं भी अपना साइन करेगा। यदि Dying declaration करने वाला व्यक्ति साइन करने में असमर्थ है तो वो उसका अंगूठे का इम्प्रेशन लेगा। सामान्यतः मृत्युकालिक कथन को सक्षम मजिस्ट्रेट द्वारा रिकॉर्ड किया जाना चाहिए, परंतु यदि व्यक्ति की शारीरिक हालत अत्यंत गंभीर हो तो ऐसा कथन डॉक्टर के द्वारा, पुलिस के द्वारा या पब्लिक के द्वारा रिकॉर्ड किया जा सकता है, परंतु ट्रायल के समय मजिस्ट्रेट द्वारा रिकॉर्ड किया गया मृत्युकालिक कथन सबसे विश्वसनीय माना जाता है। जब मजिस्ट्रेट द्वारा Dying declaration को रिकॉर्ड कर लिया जाता है तो उसको सीलबंद लिफाफे में पैक करके उस जनपद के मुख्य न्यायिक मजिस्ट्रेट कार्यालय भेज दिया जाता है। लिफाफे पर मुकदमा अपराध संख्या तथा आईपीसी की सुसंगत धारा का उल्लेख किया जाता है। जब इस केस के इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर को विवेचना के संबंध में Dying declaration का अवलोकन करना होता है तो वह सीजेएम कोर्ट में जाकर सीजेएम से अनुमति प्राप्त करता है और तत्पश्चात Dying declaration का अवलोकन करता है। अब एक पॉइंट आता है कि मान लीजिए किसी व्यक्ति का Dying declaration रिकॉर्ड किया गया और बाद में उसकी मृत्यु नहीं हुई, तो फिर क्या वो स्टेटमेंट Dying declaration की तरह ट्रीट किया जाएगा? ऐसी दशा में उस रिकॉर्ड किए गए Dying declaration की सामान्य स्टेटमेंट जैसी वैल्यू रह जाती है और उसका घटना के कोरेबोरेशन और कंट्राडिक्शन के लिए प्रयोग किया जाएगा। ऐसा स्टेटमेंट Dying declaration की तरह एडमिसिबल नहीं होगा। आइए अब Dying declaration की एविडेंशियरी वैल्यू के बारे में जानते हैं। क्या इसके सोल बेसिस पर कन्विक्शन हो सकता है या नहीं हो सकता है? ऐसे बहुत सारे जजमेंट्स हैं जिसमें केवल Dying declaration के आधार पर कन्विक्शन किया गया है, परंतु न्यायालय को इस बात का 100% सेटिस्फैक्शन होना चाहिए कि Dying declaration रिलायबल है। आइए अब जानते हैं कि यदि Dying declaration को पुलिस के द्वारा रिकॉर्ड किया जाता है तो माननीय न्यायालय के समक्ष उसकी क्या वैल्यू रहती है। भागीरथ बनाम हरियाणा राज्य के वाद में मृतक अस्पताल में भर्ती था। उसे बंदूक की गोली लगी थी। पुलिस कांस्टेबल ने उसका बयान लिखा। पुलिस कांस्टेबल ने उसका यह कथन मृत्युकालिक कथन के रूप में नहीं लिखा था। फिर उसने मजिस्ट्रेट को मृत्युकालिक कथन लिखने के लिए बुलाया, परंतु मजिस्ट्रेट के आने से पहले ही वह व्यक्ति मर गया। प्रस्तुत वाद में माननीय उच्चतम न्यायालय ने यह कहा कि पुलिस कांस्टेबल द्वारा लिखित कथन को मृत्युकालिक कथन के रूप में प्रयोग किया जा सकता है।
पुलिस ऑफिसर द्वारा लिया गया मृत्युकालिक कथन ग्राह्य है और उस पर विश्वास किया जा सकता है। स्टेट बनाम लक्ष्मण कुमार 1986 के बाद में जहां कोई बयान इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर द्वारा अकेले ही उस समय बिना किसी के हस्ताक्षर के और उसका समय अंकित किए बिना ही लिखा गया था, उच्चतम न्यायालय ने ऐसे मृत्युकालिक कथन को अस्वीकृत कर दिया। माननीय न्यायालय द्वारा ऐसे कई निर्णय हैं जहां पर पुलिस द्वारा रिकॉर्ड किए गए मृत्युकालिक कथन को मान्यता दी है। साथ ही यह भी कहा है कि ऐसे मृत्युकालिक कथन को अधिक बढ़ावा नहीं दिया जाना चाहिए। तो ये थी Dying Declaration के संबंध में आज की वीडियो। यदि आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।